दोस्तो यदि आप Facebook पे कुछ इस तरह के AI related image डालके या फिर कुछ इस तरह के reels या long video जो की AI द्वरा बनाया जाता है इसको post करके पैसा earn कर रहे थे तो अभी आपको सतर्क हो जाना है नहीं तो आपका जो ID है वो या तो delete हो जाएगा और साथी साथ आपके उपर legal action भी लिया जा सकता है जी हाँ दोस्तो Facebook ने एक new update लाया है वो क्या update है आगे आपको बताऊंगा और साथी साथ ये भी बताऊंगा जो क्यों AI के videos पे ही ये लागू होता है और यदि आप उस चीज़ को वीडियो को upload करते हो तो क्यों आपका ID delete हो जाएगा साथी साथ आपके उपर legal action क्यों लिया जा सकता है सब आपको details में इस वीडियो में बताने बाला हूँ बस आपको इस वीडियो को जो है end तक देखना है और दोस्तों यदि पहली बार आप हमारा वीडियो देख रहे हो अभी तक चैनल को subscribe नहीं कियो तो subscribe कर लिजेगा Facebook पे देख रहे हो तो follow कर लिजेगा वीडियो अच्छी लगे वीडियो से help मिले तो वीडियो को एक like जरूर कर लिजेगा तो चलिए करते हैं वीडियो को start तो दोस्तों यदि आप Facebook पे bonus से पैसा earn करते हो वो भी AI वाले कुछ इस तरह के image डालके तो यहाँ पे आपको एक new update और एक new option देखने को मिल रहा होगा जैसे कि देख सकते हैं हमने यहाँ पे एक AI photo select किया है और यहाँ पे आप अपना title, tag, description वागेरा लिख देते हो यहाँ पे उपर में देखो आपको एक option देखने को मिल रहा होगा AI label off तो यह क्या है और इसको on करना है या फिर off करना है यह चीज़ आपको आज के वीडियो में बताने वाला हूँ साथी साथ बताने वाला हूँ जो यदि आप इसको on नहीं करते हो तो क्या होगा और यदि off रहने देते हो तो क्या होगा तो दोस्तों सबसे पहले यहाँ पे देखो आपको जो यह AI image देखने को मिल रहा है इसमें यह car accident होते हो यहाँ पे दिख रहा होगा और बहुत जगा आपको rail accident वाला या फिर bank में robbery वाला या फिर कुछ ऐसा AI reels या फिर video देखने को मिल रहा होगा यहाँ पे भी यह AI के दोरा ही बनाया गया है तो इस सब को देखते हुए क्या होता था जो AI के दोरा बनाया गया वीडियो से बहुत से गलत news फैल रहे थे बहुत से लोग वीडियो को देखते थे कहीं पे rail accident हो गया है तो कहीं पे car का accident हो गया है कहीं पे bank में robbery हो रहा है तो ये AI द्वारा बनाया गया वीडियो रहता था या फिर डिल्स रहता था या फिर इमेज रहता था लेकिन लोग इसको सच मानके गलत न्यूज एक दूसरे को बताते थे और एक दूसरे को गलत न्यूज का इंफॉर्मेशन दे थे जिससे लोगों के भी बहुत ही को मिलेगा AI level off को इसको आपको on करके रखना पड़ेगा तो simply आपको यहाँ पे click करके इसको on कर देना है तो यदि आप इसको on कर देते हो तो आप जो भी AI related photos, videos या फिर रिल्स अपलोड कर गए वहाँ पे कुछ इस तरह का आएगा जिसे लोगों को पता चल जाएगा जो य गटना नहीं है यह AI के दोरा बनाया गया इमेज है या फिर AI के दोरा बनाया गया रिल्स और वीडियो है और इसे लोग के वीज़ो है गलत न्यूज नहीं फैलेगा और उनको कुछ इस तरह का न्यूज नहीं लाएगा जो यह रियल घटना से रिलेटेड है तो इसलिए Facebook उनकी ने यह अपडेट यहाँ पर लाया है अब हम बात कर लेते हैं तो योदि आप AI related Reels, Photos या फिर वीडियो जाल तो रहे हो लेकिन इसको यहाँ पर और नहीं कर रहो जिए तो क्या होगा तो यदि आप जो Reels, Photos या फिर वीडियो जो की AI दौरा बना कि apload करते हो उसस तो न्यूज है जो कि गलत न्यूज आपके पोस्ट के वज़ा से फैला है यह यदि बहुत जैदा फैल जाता है तो सरकार के दोरा आप पर लीगल एक्षन भी लिया जा सकता है तो इसलिए यहाँ पर यह ओप्शन दिया गया है यदि आप चाहे तो लर्ण मूर वाले यदि आप इसको आफ करते हो और आपके पोस्ट के वज़ा से कोई गलत न्यूज लोग के बीच में फैलती है और यह जैदा फैल जाएगा तो आपका आईडी तो डिलीट होगा ही होगा साथी साथ आपके उपर लीगल एक्षन भी लिया जा सकता है उस सरकार के दोरा तो इसलिए इस चीज़ को आपको ध्यान में रखते हुए यहाँ पे AI-related content पे काम करना है तो दोस्तो इस चीज़ से related जो भी यहाँ पे point थे हमने आपको अच्छे से समझा दिया तो यदि वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो से help मिली हो तो वीडियो को like कर लीजेगा ऐसे ही लिए टेस्ट में अप्लोर करिएगा उस पे आपको इसको on करके रखना है इस सभी के अलावा भी यदि कोई question है आपका तो वीडियो के description में हमारे Instagram ID का link मिल जाएगा वहाँ पे आप हमें follow करके message कर सकते हैं तो चलिए मिलते हैं next वीडियो में तब तक लिए thank you जैहिं